Hey guys, I welcome you all to StudyIQ. मैं हूं प्रशांत धवन और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे mudhol hounds के बारे में। indian army पहली बार Indian Breed के हाउंड्स सर्विस में लेने वाली है, काफ़ी हिस्टोरिक बात है। तो यहाँ पर डिस्कस करेंगे mudhol hounds बेसिकली है कहाँ के, इनमें क्या खास बात है और ऑफ कोर्स रिसेंटली हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इनका मेंशन अपने स्पीच में क्यों किया था। So a lot to know, a lot to discuss, as always let's start. और StudyIQ के pen drive and tablet courses आते हैं इन सब एग्जाम्स के लिए, SSC, bank, RBI grade B, UPSC, various exams के pen drive and tablet courses आपको मिलेंगे StudyIQ dot com पे। यहाँ से आप Test Series भी परचेज कर सकते हैं। अभी आपके सामने एक फ़ोटो है mudhol hound की, ये आप देख सकते हैं, ये है Indian Breed का डॉग। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि यहाँ पे मैंने मुधोल डॉग लिखा हुआ है, पहले मैं mudhol hound कह रहा था, तो क्या कुछ फ़र्क होता है? देखो ज़रा कुछ फ़र्क नहीं होता। एक हाउंड होता है शिकारी कुत्ता, वैसे आप मुधोल डॉग बोलोगे तो वो भी गलत नहीं है, मगर mudhol hound ज़्यादा एक टेक्निकली करेक्ट टर्मिनोलॉजी होगी। उसके अलावा एक और शब्द आप काफ़ी बार देखोगे, के नाइन। के नाइन को अगर हम एज ए नाउन यूज़ करें तो इसका अर्थ होता है डॉग, कोई भी डॉग हो उसको आप कहोगे के नाइन है। अब देखो ये जो मुधोल डॉग हैं काफ़ी हद तक न्यूज़ में इसलिए हैं क्योंकि indian army में इनको इंडक्ट किया जाएगा। उसके अलावा हमारे देश के प्रधानमंत्री ने रिसेंटली कर्नाटका में एक रैली के दौरान एक स्पीच में कहा कि ऑपोजिशन पार्टी को देशभक्ति सीखनी है तो उनको मुधोल डॉग से सीखनी चाहिए। तो इसलिए सडनली ये मुधोल डॉग्स और ज़्यादा न्यूज़ में आ गए। बहुत सारे इस पर लेख लिखे गए कि ये डॉग्स कौन से हैं, प्रधानमंत्री जी ने इनका मेंशन क्यों किया। तो ये तो खैर एक मतलब पॉलिटिकल रैली में उन्होंने ये स्टेटमेंट दी थी, इलेक्शन के टाइम ऐसी स्टेटमेंट होती हैं। मगर यहाँ पर हम जानेंगे बेसिकली ये मुधोल डॉग्स हैं क्या, इनका यूज़ कैसे होगा, आर्मी अब तक विदेशी कुत्तों का इस्तेमाल क्यों करती थी और इन मिलिट्री कुत्तों के साथ क्या होता है जब ये रिटायर हो जाते हैं। देखो mudhol hounds काफ़ी हद तक रॉयल डॉग्स भी आप कह सकते हैं, क्योंकि इनको एक टाइम पे मुधोल के जो राजा थे, भले आज के टाइम में मुधोल इस जगह का नाम है, मगर एक टाइम पे इस जगह का नाम था बगलकोट, तो यहाँ के बहुत ही फेमस रॉयल फैमिलीज थी। तो वो इन mudhol hounds को यूज़ करते थे हंटिंग के लिए, गार्डिंग के लिए, और उनके ये फेवरेट हुआ करते थे। काफ़ी तेज़ डॉग होते हैं, स्टेमिना बहुत बढ़िया होता है इनका, काफ़ी एजाइल होते हैं, मतलब फ्लेक्सिबल काफ़ी होते हैं, जल्दी से कूद सकते हैं और इनकी विजन भी काफ़ी शार्प होती है। तो इस सब रीजंस की वजह से हंटिंग के लिए ये परफेक्ट थे। उसके अलावा लोकल एरिया में इस mudhol hound को कैरावान हाउंड भी कहते हैं, क्योंकि काफ़ी बार जब भी कोई कैरावान जारी होती है उसके पीछे ये हाउंड चलते रहते हैं, तो इसलिए इनका नाम ये भी पड़ गया। अब देखो मुधोल है कहाँ पे, थोड़ा मैप में ये भी देख लो। ये आप देख सकते हैं, ये आपको दिखेगा यहाँ पे सदर्न इंडिया। सदर्न इंडिया में एक बहुत ही बड़ी स्टेट है कर्नाटका की। कर्नाटका का जो नॉर्दर्न रीजन है महाराष्ट्र की बॉर्डर के करीब, वहाँ पे आपको दिखेगा मुधोल, और यहाँ से आते हैं mudhol hounds, ठीक है, ये याद रख लेना।
अब देखो, आर्मी ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो mudhol hounds को इंडक्ट करेगी और ये काफ़ी बड़ा डिसीजन भी है क्योंकि इससे पहले आर्मी सिर्फ वेस्टर्न ब्रीड के डॉग्स को इंडक्ट करती थी, मतलब कि यूके के डॉग्स, यूरोप के, कनाडा के। तो जो पहला बैच है mudhol hounds का जो एक्सप्लोसिव डिटेक्शन में काम आएंगे वो तैयार हो चुका है और इनकी यहाँ पे ट्रेनिंग हुई थी रिमाउंट एंड वेटनरी कॉर्प्स में। ये मेरठ कैंटोनमेंट एरिया का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये रिमाउंट एंड वेटनरी कॉर्प्स में आरवीसी कहते हैं इसको। यहाँ पे हॉर्सेस की, घोड़ों की और डॉग्स की ट्रेनिंग होती है मिलिट्री पर्पसेस के लिए। तो यहाँ पे इनको ट्रेन किया जा रहा है। और देखो, इससे पहले यहाँ पे mudhol hound से पहले सिर्फ दो ब्रीड्स को यहाँ पे ट्रेन किया जाता था डॉग्स की। एक है लैब्राडोर, दूसरा है जर्मन शेफर्ड। तो लैब्राडोर ऐसा दिखता है, जर्मन शेफर्ड ऐसा दिखता है। I am sure आपने ऐसे डॉग्स काफ़ी बार देखे होंगे। मुधोल डॉग आप देख सकते हैं काफ़ी स्किनी है, उसकी जो लेग्स है काफ़ी पतली होती है और ओवरऑल उसमें मसल मास भी आपको काफ़ी कम दिखेगा, मगर फिर भी इन दोनों डॉग से काफ़ी तेज़ है। अभी के लिए जो रिसर्च हुई है उसमें यह पाया गया कि जो काम लैब्राडोर या फिर जर्मन शेफर्ड 90 सेकेंड में करते हैं उसको mudhol hound सिर्फ एक मिनट यानी 60 सेकंड में कर लेता है। अब हालांकि मैं ये कहूँगा कि इन डॉग्स को अभी भी काफ़ी एडवांटेज है क्योंकि ये थोड़े ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माने जाते हैं और इनमें कुछ और खासियतें भी हैं जो हम अब डिस्कस करेंगे। मगर अब देखा गया कि प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद mudhol hounds भी इन विदेशी कुत्तों जैसे बढ़िया और इफेक्टिव हो सकते हैं। अब देखो, आर्मी इन डॉग्स को काफ़ी यूनिक तरीके से इस्तेमाल करती है। काफ़ी फंक्शंस होते हैं डॉग्स के। पहली बात तो इन्फेंट्री पेट्रोल, कहीं पे आपको निगरानी करनी है वहाँ के लिए ये डॉग्स परफेक्ट होते हैं। कोई भी डॉग मैं कहूँगा यहाँ पे जर्मन शेफर्ड, लैब्राडोर या फिर जो Indian Breed के डॉग हैं वो भी। फिर ट्रैकिंग असॉल्ट, देखो ट्रैकिंग होता है किसी चीज़ का पीछा करना। सिंस डॉग्स की जो नोज़ है काफ़ी स्ट्रांग होती है तो वो ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। असॉल्ट करना हो, किसी पर अटैक करना हो, वहाँ पर भी डॉग्स काफ़ी हेल्पफुल है। माइन डिटेक्शन, कहीं पे मान लो एंटी टैंक माइन है, आपको पता नहीं है कहाँ पे है, काफ़ी ज़मीन के नीचे गाड़ रखी है, तो वहाँ पे डॉग स्निफ करके बता सकते हैं कि यहाँ पे एंटी टैंक माइन है या नहीं। एक्सप्लोसिव डिटेक्शन, कहीं पे आर डी एक्स से बना हुआ या किसी और टाइप का बॉम्ब कहीं पे छुपा रखा है किसी आतंकवादी ने, तो वहाँ पर जो डॉग है वो स्निफ करके बता सकता है कि यहाँ पे बॉम्ब है या नहीं। फिर सर्च एंड रेस्क्यू, कहीं पे आपदा आ गई तो वहाँ पर भी डॉग्स काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। फिर एवलांच रेस्क्यू, एवलांच क्या होता है, मान लो आप किसी बर्फीले पहाड़ पे जा रहे हैं, ऊपर से बहुत सारी बर्फ़ नीचे गिर जाती है, तो काफ़ी बार होता है जो माउंटेनियर्स हैं या फिर जो भी वहाँ पे लोग थे उस बर्फ़ के नीचे दब के मर जाते हैं। तो ऐसे टाइम में डॉग्स काफ़ी यूज़फुल हो सकते हैं क्योंकि डॉग्स बता देते हैं कि वो लोग कहाँ पे हैं, क्योंकि जब एवलांच आती है तो काफ़ी बड़े एरिया में बर्फ़ पूरे एरिया को ढक देती है, तो पता नहीं लगता कि वहाँ पे ह्यूमन बींग्स कहाँ पे हैं, तो वहाँ पर डॉग काफ़ी यूज़फुल हो सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि अब Indian Breed के जो mudhol hounds हैं ये वैसे आर्मी में इंडक्ट तो होंगे, मगर ये जर्मन शेफर्ड और लैब्राडोर को रिप्लेस नहीं करेंगे, ये एक एडिशन की तरह काम करेंगे। तो देखो ये जो Indian Breed के डॉग्स हैं ये सिर्फ एक्सप्लोसिव डिटेक्शन के लिए हम यूज़ करेंगे। हम यहाँ पे guard duty, search and rescue और ट्रैकिंग ड्यूटीज़ के लिए इनका इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके पीछे एक रीज़न भी है।
देखो, वैसे mudhol hounds काफ़ी बढ़िया हैं, काफ़ी फास्ट हैं, स्ट्रॉन्ग भी हैं, मगर जहाँ पे जर्मन शेफर्ड और बाकी जो वेस्टर्न ब्रीड के डॉग्स हैं वो बाजी मार जाते हैं, वो है उनका फ़र। आपने अगर जब वीडियो की स्टार्टिंग में फ़ोटो देखी थी mudhol hounds की, वो काफ़ी स्किनी है और ज़्यादा फ़र नहीं होता उनकी बॉडी पे। एक्चुअली आप अगर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देखो तो हमारे जो भी डॉग्स हैं उन पर ज़्यादा आपको फ़र नहीं दिखेगा। उसका रीज़न भी यही है कि हमारे यहाँ काफ़ी गर्मी होती है, तो ऑब्वियस ही बात है एवोल्यूशनरी प्रोसेस में उनको फ़र की आवश्यकता ही नहीं थी, वो इस वार्म क्लाइमेट के लिए डेवलप हुए हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि mudhol hound सिंस काफ़ी स्किनी है, ज़्यादा फ़र नहीं है, तो हम इनको ज़रा कोल्डर एनवायरनमेंट में नहीं डिप्यूट कर सकते, तो इसकी वजह से इनकी जो डिप्लॉयमेंट है काफ़ी लिमिटेड रहेगी। ये ज़्यादातर जो हमारी वार्मर स्टेट्स हैं जहाँ पे नक्सल वाली प्रॉब्लम है वहाँ पे इनको डिप्यूट किया जाएगा। बाकी कश्मीर में, नॉर्थ ईस्ट रीजन में इनका ज़्यादा हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे इन हाउंड्स की हिस्ट्री के बारे में भी कुछ जान लो। देखो, ये जो ब्रीड है डॉग्स की, ये सबसे पहले राजा मलोजी राव घोरपड़े ने इसको इस्तेमाल किया था और ये काफ़ी इंप्रेस हुए थे इन डॉग्स की हंटिंग स्किल्स को देखकर। बाद में इन डॉग्स को किंग जॉर्ज द फिफ्थ, जो उस वक्त इंडिया को राज कर रहे थे, उनको प्रेजेंट भी किया गया एज ए गिफ्ट, और इनको ये काफ़ी पसंद आए और इन्होंने ही इस डॉग का नाम रखा mudhol hound. और देखो, वैसे ये डॉग्स कम्प्लीटली 100% इंडियन भी नहीं कह सकते आप, हालांकि Indian Breed तो है मगर इनका ओरिजिन इंडिया में नहीं हुआ था। ये क्या था, बेसिकली सेंट्रल एशिया से करीब 500 बीसी के आसपास कुछ डॉग्स की ब्रीड इंडिया में लाई गई थी और यहाँ पर जो लोकल डॉग्स थे उनके साथ उनकी ब्रीडिंग हुई, तो ये एक हाइब्रिड निकल के आया mudhol hound. तो ये बेसिकली एक हाइब्रिड है। और एक सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि मिलिट्री जो डॉग्स यूज़ करती है, जब उनकी सर्विस पूरी हो जाती है डॉग्स की, तो उनके साथ क्या करती है। देखो, काफ़ी लंबे टाइम तक, पुराने टाइम की बात कर रहा हूँ मैं, अब तो ऐसा नहीं होता, मगर काफ़ी लंबे टाइम तक ऐसे डॉग्स को सर्विस के बाद मार दिया जाता था। क्यों? देखो, काफ़ी रीज़न होते रहे। पहली बार तो वो काफ़ी इंजर्ड होते थे, काफ़ी पेन में होते थे, क्योंकि सर्विस काफ़ी टफ होती है। फिर एक काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इशू ये भी था यहाँ पर सिक्योरिटी का। सिंस ये डॉग्स काफ़ी सिक्योर एरिया में घूमते थे, इनको पता था कि रास्ता कहाँ पे है, किस बिल्डिंग का रास्ता कहाँ पे जाता है, और इनको ये भी पता था कि किस तरीके से क्या चीज़ सूंघनी है। तो अगर ये डॉग्स गलत हाथों में पहुंच जाते हैं तो इससे देश को नुकसान भी हो सकता है। तो इसीलिए इन डॉग्स की सर्विस के बाद इनको मार डाला जाता था और काफ़ी पेनलेस प्रोसेस होता रहा, मगर इनको मार ही दिया जाता रहा। मगर अब आर्मी ने एक नई पॉलिसी इंट्रोड्यूस करी है जहां पर लोग इन आर्मी डॉग्स को अडॉप्ट कर सकते हैं, मगर ये काफ़ी स्क्रूटनी के बाद होता है। अगर आपको आर्मी डॉग अडॉप्ट करना है तो आपको अपने पेपर वर्क दिखाने होंगे, पूरा आपकी अच्छे से स्क्रूटनी होगी, आर्मी जांच पड़ताल करेगी कि आप एक सेफ आदमी हो या नहीं हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आर्टिकल है, take home a national hero, retired military dogs up for adoption in Delhi. तो रिसेंटली ये दिल्ली में अडॉप्शन के लिए भी थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लैब्राडोर है यहाँ पर, और काफ़ी इंटेंस स्क्रूटनी के बाद कि वो आदमी देश के लिए खतरा तो नहीं है, उस आदमी को हमें एक मिलिट्री डॉग अडॉप्ट करने की इजाज़त देते हैं अब। खैर, ये था एनालिसिस Mudhol hounds का। Thanks for watching this video. God bless you all.